Hey guys, welcome back with my another video. और मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ round up layout. So guys, round up layout सीखने के लिए सबसे पहले आपको आना चाहिए राउंड अप Backflip. तो गाइस, अगर आपको अब तक नहीं आता है राउंड अप Backflip तो मैंने लिंक दिया हुआ है मेरे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हो। सो गाइस, आपका फर्स्ट स्टेप है राउंड अप Backflip. तो गाइस, आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि जब आप राउंड अप Backflip करते हो तो जो आपका राउंड अप हो वो एकदम पावरफुल हो और जो आपका backflip भी हो वो भी एक पावरफुल हो। तो उससे क्या होगा, जब आप राउंड अप लेआउट करोगे तो उसमें जो आपका बॉडी है उतना पावर मिलेगा जिससे आप राउंड अप लेआउट परफेक्ट कर सकते हो। सो गाइस, अब बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की तरफ और वो है round up back flip without tuck. तो गाइस, आपको क्या करना है, जब आप राउंड अप Backflip करोगे तो आपको टक नहीं पकड़ना है, देखिए कुछ ऐसा। सो गाइस, अब बढ़ते हैं थर्ड स्टेप की तरफ और वो है round up back and spring. तो गाइज, मैं round up back and spring इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो लेआउट है वो भी एक सिमिलर दिखता है round up back and spring की तरफ। तो गाइज, क्या होता है, राउंड अप बैक हैंड में हैंड टच होता है, देखिए कुछ ऐसा, और लेआउट में बस हैंड टच नहीं होता है। तो गाइज, आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि जब आप थर्ड स्टेप करो तो round up back and spring करें। ओके। सो गाइस, अब बढ़ते हैं फोर्थ स्टेप की तरफ और वो है बॉडी पोजीशन। तो गाइज, बॉडी पोजीशन ज़्यादा से ज़्यादा मैटर करता है जब आप लेआउट करते हो। तो गाइज, आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि जब आप राउंड अप कर रहे हो, ओके, राउंड अप जैसे कर लेते हो तो ट्राई करना है कि जो आपका हेड है ओके डायरेक्ट टर्न करे, जैसे बैक हैंड करते हो वैसे ही, बट जो आपका हैंड है वो पीछे थ्रो नहीं करना है, हैंड एग्जैक्ट आएगा आपके साइड में, देखिए कुछ ऐसा। और गाइस, आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि जब आप राउंड अप लेआउट कर रहे हो तो जो आपका चेस्ट है ओके, चेस्ट भी ज़्यादा से ज़्यादा अप करने की कोशिश करें, जिससे आपका जो लेआउट है वो क्लीन और परफेक्ट दिखेगा। सो गाइस, अब बढ़ते हैं लास्ट एंड फिफ्थ स्टेप की तरफ और वो है कंबाइन। तो गाइज, आपको कंबाइन करना है first step to fourth step और गाइज ट्राई करना है कि राउंड अप लेआउट करें, बट आपको इस चीज़ पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है कि जब आप राउंड अप लेआउट कर रहे हो तो हाइट पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए कि जितना परफेक्ट हाइट होगा उतना परफेक्ट आपका राउंड अप लेआउट होगा। और जो आपके लेग्स है ओके, जितना पॉसिबल हो उतना ट्राई कीजिए कि जॉइंट और टाइट रखे, जिससे जो आपका राउंड अप लेआउट है वो क्लीन और परफेक्ट दिखेगा। सो गाइज, I hope कि आपको समझ में आया हो कि लेआउट कैसे करना है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे आप Instagram पर डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो। तो गाइज, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, पीस।